हेलो एवरिवान स्वागत है पीड़ोली आईस में आज हमारा 67 चैप्टर है नैशनल इन्वेस्टिकेशन एजनसी का अब यह बहुत बड़ी एजनसी है पूरे देश भर में काम करती है देश के बाहर भी काम करती है अब यह वो सारे काम उठाती है जो जुड़े हैं टेरर से यानि जहां भी आतंगवाद जैसी कोई गतिविधी होगी कोई साइबर अटैक जैसी कोई एक्टिविटी होगी हाईजैकिंग होगी या देश के हमारे जो नुकलियर प्लांट है अगर उन पर कोई अटैक करता है तो इनकी जम्मेदारी है उसको पूरा इंवेस्टिगेट करना उसको सारी इंफोर्मेशन को जोड़ के रखना फिर प्रोसेक्यूट करना और सजा दिल्वाना अब यह एजनसी बहुत फेडरल एजनसी है देश की सबसे कूप सेंटरल एजनसी है और मिनिस्टिग अंडर आती है अब हमारा क्वेश्चन यह होना चाहिए कि सर जब हम NIA भी पढ़ रहे हैं तो आपको याद होगा कि पिछले से पिछले साल भी एक संस्था बहुत ज़्यादा न्यूज में थी याद आगई NCB तो NCB क्यों नहीं है इस बुक में अब NCB नहीं है NCRB नहीं है NCRB के तो हर साल डेटा हमको पढ़ना ही होता है तो ऐसी कुछ एजनसी है जो इस बुक में नहीं है वो हम बाद में देख लेंगे एक साथी पर अभी चलते हैं अपना इस पे क्या हुआ कि इंडिया शुरू में हमारे मुंबई में अटैक हुआ था कई सारे आतकवादी आये थे पानीक रास्ते से फिर उसके बाद याद कीजिए कि हम जब शुरू से कहते रहें कि नहीं नहीं यहाफिस सही जैसे लोग प्रॉब्लम हैं यह सब लोग परिशान कर रहे हैं हम यहम तरस्त हैं इस एक् जो डील करें टेरर रिलेटेड क्राइम से सारे एक बार में जितने सारे अपराद होते हैं यह सारे टेररिजम को एक अंडर एक अम्रेला में लेके आया जाए और एक एजंसी उसमें यह करें पूछता आज फिर हम लेके आए एक्ट नैशनल इंवेस्टिकेशन एजंसी एन जो एनाई यह हमारी एक सेंट्रल काउंटर टेररिजम एजंसी बन जाती है जो लॉइनफोर्स्मेंट एजंसी का काम करती है इसमें काम कर रहा अब ना शुरू किया अब आप पूछो किसार इसमें कौन लोग होते हैं कितने चेयर परसन कितने मेंबर कितने यह सब नहीं ब पढ़ेंगे इसका मिशन इसका विजन इसका फंक्शन वो सब देख लेंगे पर हम ज्यादा इसमें की बात नहीं कर पाएंगे क्योंकि नहीं यह करने के लिए अब नाई दिल्ली में का है ठीक है और इनके अलग अलग स्टेट्स में इनके अपने ब्रांच ऑफिस भी होते ठीक है हर स्टेट में कहीं अपने जहां जहां पर इनको लगता है कि पोटेंशल यह जगे है जहां पर टेरर्डिस एक्टिविटी या यह जो भी गतेविदी जो भी हो रहे है यह तो आपने एक फील्ल ऑफिस ब्रांच ऑफिस बना लिया अब इनका अलग से एक और सेल होत पता है आपको मैं बताओं क्यों क्योंकि पैसा क्यों इतना हम इसको एहमियत दे रहे हैं इस चीज में कि भई आतंगवाद के बीच में फेक करेंसी का मतलब है यह अलग चीज है नहीं यह सब इंटरलिंकिंग है आपको अगर मैं एक बहुत च्छोटे एक्जांपल से बता बता है मानलो इस पूरे पैसे की टूटल वैल्यू है आप सो रुपे ठीक है अब सो रुपे इस एकनोमी में गूम रहे हैं सो रुपे की वर्थ केस में प्रोड़क्ट अंदर खरीदे जाते हैं बेचे जाते हैं जो भी है यह एक रफ बहुत ही स्केची एकनोमी बनाई है म आप इमेजन करो इसमें कोई एक शक्स ऐसा आये जो बोले कि मेरे पास कुछ नकली नोट है अब वो क्या करेगा इस सो रुपे में अपने 20 रुपे एड़ कर देगा जो नकली हैं बस यह याद करो आप कि हाँ यह जो 20 रुपे हैं यह नकली है यानि कि आप टोटल इस एकन अंजान व्यक्ति के लिए वो कितने हैं 120 रुपे अब क्या 120 रुपे के वर्थ का अंदर सामान बन रहा है अगर फेक करेंसी अगर यह अगर मैंने यूज करी कुछ सामान खरीदने में तो एक्चुली मैं तो उसका लॉस गुए जिसना सामान बेचा और मैंने वो सामान एक करेंसी दूसरे से इसलिए हम कहते हैं और फेक करेंसी अगर हम रोक लिए कई सारी तो और अब्लैक मनी रुख जाएगा अमारा टेरर फंडिंग रूख जाएगी क्योंकि टेरर फंडिंग कैसे हो रही है पहला नकली जो यह नोट्स होते हैं पहले उनको एकनोमिय में बहुत सीरियस है यह अगर यह रुख जाए तो इनकी सारी गतिविदी रुख जाएगी जितनी ज्यादा यह जम्मुकश्मिर में जो इंसरजन्सी करवाता है वह ऐसे करवाता है पहले फेक करन्सी वहाँ से कहीं से बनवा अगे पाकिस्तान से कहीं और से यहां विजवादी यहां उस fake currency को circulate किया गया और आप तो fake currency को रोकने के लिए हमने बहुत सारे tools, हमने बहुत सारी चीने device कर ली हैं पहला तो बहुत जादा होता था कि 100 अरपय के note, 500, 2000 के note यह तब 2000 के तो होते ही नहीं थे, 500,000 के होते थे तो अब उन notes को पूरे currency में चलवाया सब कुछ की, आपको याद होगा कितना लोग दुकानदार सब लोग 500 के note को ऐसे देखते थे, अरे क्या है नकली तो नहीं है क्योंकि बहुत जादा fake currency पकड़ी जाती थी, circulation में थी, RBI के rules सलते थे कि भाईया पहले उस silver पटी को देख लिया करो और छू के देख लिया करो, note की खनक देख लिया करो, ऐसे कर करके, कि note में खनक होनी चाहिए, तो वसब यह तरीके होते थे खेर, अब यह पूरा टेरर फंडिंगा fake currency का इनका अपना division है, which is very important, अब इसके बाद center ही, center ही इनको appoint करता है, और कोई इसमें जादा पूछताच नहीं, कौन सी committee, कौन सी selection committee, कुछ नहीं, center ने ढूणा कि कोई एक बहुत अच्छे officer होने चाहिए, जो की बिलकुल integral होने च अब एक जो director general होता है, जो head होता है, तो director general equivalent होता है, जैसे एक state में highest DGP होता है, पुलीस का person, जो सबसे बड़े officer होते हैं, police के एक state में, वो होते हैं DGP, director general, वो police महा निदेशक है, अब वो direct करते हैं हर किसी को कि आपको अपना department कैसे कैसे चलाना है, ठीक है, तो उनीक equivalent इ एक अंडर ही इनको काम करना है, काफी सारा काम है, देश भर में काम है, देश के बाहर भी काम है, हर जागे काम है, तो यह सब इनीक अंडर deal कर लेते हैं, अब हम पढ़ेंगे कि इसके बाद इनको क्या-क्या काम बोला गया, क्या-क्या हुआ है, कब इनको बात हैं इनके लि जो across the border sponsor हुआ है मतलब cross border terrorism समझ में आगे ये word ये आप internal security में पढ़ते हो अपने cross border terrorism तो ये जो cross border terrorism है हम इसके sponsor होने की वज़े से हम victimize हुए है कितने सारे incidents हम आपको गिना सकते हैं बता सकते हैं जैसे क्या-क्या militancy है militancy माने जब लोग बंदुग उठा लेते हैं militant हो जाते हैं combatting and insurgent होने लगते हैं कि अलगा अवाद की भावना है कहीं से police का काफिला जा रहा है गोली चला दी ये कर दी वो कर दी और कई सारे affected areas है जहां पे left wing terrorism होता है अपने देश में हम देखते हैं नकसलवाद, मावबाद, ये सारा फिर terrorist activities होती हैं bomb blast होते हैं तो हमने कई जादा इतने सारे हर जगे देखा है hinterland में देखा है देश के कहीं कहीं बड़े-बड़े चैरों में देखा है सरोजनी market में हुआ था वो भी देखा था हमने खुब देखा है तो इन सब के बाद ये incident they are found to have complex interstate and international linkages कि एकी state में अगर जहां घटना हुई है क्या उसी state कहीं सारे उसमें activity हुई होगी नहीं, बिल्कुल नहीं हर जगे दूसरे state में कोई ना कोई उनका एक गतिविदी का कोई point होगा कोई point of contact कहीं बैठा होगा कि छुपा होगा तो हर किसी state में interlinkage करनी पड़ती है पुलिस फोलिस को phone करना पड़ता है यहां से जाओ उसको पकड़ो हमारे हैं एक साथ दबिश देंगे इससे बढ़िया है इससे जरूरी है कि एक federal agency हो जाए सबसे बड़ी agency हो जाए वो काम समाल ले अब यह जो connection होते हैं यह other activities से जुड़े हुए होते हैं जैसे हमने पीछा भी बात करी थी जैसे smuggling of arms and drugs अब pushing ऐसे ऐसी वाली fake currency यह हमारे circulation में जो fake Indian currency हो जो अभी हमने बात करी जिसके के नगली नोटों की बात कर रहे है and infiltration from across the borders etc आपको बताओ एक चीज जैसे हमारा हमारा यहाँ पे जो हमारा western side है map का उसमें अगर हम एक rough map बना रहे हैं ऐसा तो यह रहा हमारा map ठीक है मैं इसको पूरा complete नहीं कर रहा हूँ उपर क्योंकि हमें इधर के रीजन से काम है अब मान लेते हैं यह हमारा मुकुट है ठीक है यह रहा अब इधर आपको पता होगा कि गुजरात, राजस्थान, पंजाब और उपर जम्मू कश्मीर ठीक है ऐसे है हमारा western side अब जो हमारा western side में इधर से region है गुजरात से, गुजरात का region, गुजरात का border actually हम अभी बात करेंगे सिर्फ border की बात करेंगे ठीक है, BSF का काम समझो, आप कितना important है कि गुजरात में सबसे बड़ी, गुजरात में सबसे बड़ी खेप पकड़ी जाती है, arms की प्लस, drugs की ठीक है, आप इसके उपर चले हम, हम चले उपर राजस्थान में, राजस्थान में सबसे ज़्यादा हम supply देखते हैं, पता है किस चीज की, smuggling की smuggling of human trafficking, कई सारे हमने ऐसे incidents देखे हैं, जो राजस्थान border से लोगों को पास करवाते हैं, इधर से उधर border के यह सारे incidents हुए हैं, फिर इसके बाद हम चले उपर पंजाब में, पंजाब में तो हमें पता ही है, कि एक drugs की बहुत बड़ी problem है, और फिर हम उपर चलेंगे, जब जम्मू एंड कश्मीर में, तो जम्मू एंड कश्मीर में तो हमें पता ही है, कि हर तरह का यहाँ पर तो कॉंबो है, जम्मू एंड कश्मीर जम्मू एंड कश्मीर में, all of them यहाँ पर, सबसे ज़्यादा mainly तो देखो, arms है, drugs है humans है, हर चीज का आपको यहाँ पर emalgation दिखता है जो पूरस border से, वादिया है, पहाड़ है पहाड़ों पर थोड़ी कोई fencing करता है पहाड़ है, कोई कूद के आगया, छुप के आगया रातो रात आगया, पता नहीं चला, जब तक IR camera ना हो, जब तक हमारे जबान vigilant ना हो, तब तक यह कोई पकड़ में नहीं आता है कोई ना कोई आ जाता है, तो यह सारे जो हमारा western border है, बहुत ज़्यादा प्रभावित है इन सारे activities, इन सारे गतिविदी से, कि गुजरात से arms आ रहे हैं, गुजरात से drugs आ रहे हैं यह इसमराजस्थान में हमारा सारे जो illegal trafficking होती है, humans की वो हो रही है पंजाब से drugs की हो रही है, फिर जम्मो कश्मीर में इन सब का combination है पूराई, तो यह सारे issues हैं, इसलिए हमें जरूरत पड़ी, हमें मुश्किल समय में हमने सोचा कि अब यह समय बहुत ज़्यादा tough होता जारा है हमारे लिए हम अब बात करेंगे, एक ऐसी संस्था की हम, हमें जरूरत है कि एक ऐसी संस्था बन जाए एक central level पे, जो investigate करे offenses को, which are related to terrorism and certain other acts कई और acts हमने लगा रखें, बहुत सारे UAP Act है, उसमें पोटा Act हुआ करता था उसमें उससे पहले और भी Act हुए करते थे Money Laundering Act होता था, FEMA होता था तो कई सारे acts के तहट भी NIE काम कर सकती है, which have national ramifications, ठीक है कई सारे offense जो, जिनकी वज़े से पूरे देश पे, राश्ट्रिय रूप में एक ramification, यानि consequences आते हैं तो उनको investigate करने के लिए ये संस्था है, अच्छा, ठीक है अब कई सारे expert committee रही है second ARC commission रहा है इसने भी बोला था, कि एक recommendation हम ये भी देना चारे है, कि आप एक SE, एक agency को establish करो, SE वाले agency को आपको याद है, second ARC के chair band कौन रहे थे chair, जो highest person होते है ठीक है, अब इसके बाद हम बात करेंगे, हाँ बताओ, क्या काम है इनका, आप ये तो बता नहीं रहे हो कि इसमें कौन लोग होते है, tenure कितना होता है कौन appoint करता है, क्या शपत होती, कुछ नहीं बता रहे है, हम बात करेंगे खाली NIA का काम क्या है, अब NIA को mandate मिली है NIA is mandated, कि आपको ये ये सब करना है, क्या क्या investigate and prosecute, offenses जो कई सारे acts के तहत या जो NIA act में एक जो last में schedule बना हुआ है, जैसे हमारे समधान में होता है, तो NIA act है proper, NIA act में क्या होता है act में पहले definition होगी, फिर ये composition होगी, फिर ये होगा कि इनका mandate कहा है इनके vision क्या है, इनका mission क्या है सारी चीज़े होगी, अब इसके बाद last में NIA act में schedule भी है schedule या नहीं वही, अनुसूची, तो उस सूची में सारे list बनी होई है पूरी कि कौन से कौन से act के तहत NIA जा जाके investigation, prosecution कर सकती है, तो कई सारे act है उसमें UAPA है, UAPA तो सबसे main है और उसमें NCB वाले acts भी है जैसे जो हमारा NDPS act है ठीक है, NDPS act NDPS act क्या होता है, पता है पता ना, तो NIA क्या करती है, NIA देश भर से सारे counter terrorism ये जतनी investigation होती है, जतनी सारा detail आता है, सब कुछ आता है, उस सारी information collect करती है, collate करती है, analyze करती है ठीक है, collector ना मतलब रखना collate करना मतलब सब कुछ collate करना भी collector नहीं होता है collate करने का मतलब होता है, कि सारी information को लिया जा रहा है, एक जगे जमाया जा रहा है संजोया जा रहा है, और ये उसको इंटेलिजेंस एजनसी कॉन को सिश्चर इजनसाओं GO जैसे जो एंडि इसक को देखती है एंसी भी फिर एंसी आर्वी भी भी है फिर कई सारे और हमारे ब्यूरो है और एजैंसी एई को यह पुलीस को भी स्टेट्स के अपने अपने उन एजनसी के साथ जो सिस्टर एजनसीज हैं इंटेलिजन्स की हमारी उनके साथ साजा करें सारी इंफर्मेशन कि हमें ऐसी खबर लगी है हमारे जो जो हमारा मुख्बिर है उसने यह बताया उस आत्मवादी जंगटन में जो जो स्टेट्स में होती होती है बोत है सेंट्रल एंड स्टेट गवर्मेंट लेविल्स ठीक है यह इनका मैंडेट हुआ अब इसके अलावा भी यह ऐसे और मेजर ले सकती है विजार नैसेसरी फॉर स्पीडी एंड इफेक्टिव इंप्लिमेंटेशन ओफ कई सारे एक् यूपर और उसको उस प्रूफ को यानिश प्रूफ मने कॉन हो सकता है पूई विट्थनेस हो सकता है को ध्यों सकता है को उन्हें लग राएंगी यह उट्रे में है में है यह यह ज्न कहistent है एनाइए का विजन है वो क्या है कि एनाइए एम्स टू भी अ थोरोली प्रोफेशनल इंवेस्टिगेशन एजन्सी ठीक है वेरी गुड यह होना ही चाहिए जो सबसे ज्यादा हाइए इंट्रेशनल स्टैंडर्ड जैसे और सारे एजन्सी काम करती है जैसे एनसे है तो यह यह सारी एजन्सी के एक्वल यह लोग काम करें और एनाइए का एम भी रहता है कि स्टैंडर्स ऑफ एक्सिलेंस इंड हमारे नैशनल जो सेक्योरिटी जितने हमारे मैटर है इनमें यह नैशनल लेविल पे भी हो चाहिए स्टेट लेविल भी हो यह बहुत ही मतलब जिसे कह एक और एम है कि वो डेटरेंस क्रियेट करें ताकि ऐसे जो लोग है जो कतिविदी ऐसी करते हैं मुंबई हमले सरोजनी डिली हमारा बैंगलॉर चेन्नाई कोलकता ऐसे वाले हमलों को और पूटेंशल थेट्स को यह बिल्कुल नूट्राइज कर सके डिटर कर रखे कि अग एक स्टोर हाउस बनाए टेर्रस लेटर इंफरमिशन का सब तरफ जो फिल्मों में देखते हैं हम जैसे किसी हमले के बाद एकदम बिल्कुल बहुत बड़ा यूएस में पेंटागॉन में कई सारे लोग बैठते हैं प्रेसिडेंट बैठते हैं और फिर एक सेक्यूरिटी सर पूरा टीवी पे दिखाता है कि देखो यह है एकस वाईजट परसन यह फलाना अभी यहाँ पर है इन सब चीजों में लिप्त पाया गया है हम इसके उपर इतना इनाम रखे हुए हैं सर आप बस येस बोलो इसको हम उठा लेंगे तो वो सारी इंफरमिशन होती है वो इ अब इतना बड़ा जो वहां का वो जो आतंगवादी है तो आतंगवादी तो वह है उसके पीछेतें सारे लोग हैं जो सपोर्ट करते हैं तो कई बार क्या होता है कि बहुत सारे हमने ऐसे लोगों को देखा जो बहार गुम रहे होते हैं जेल में रहने के बाद भी वो ऐसे को रॉप को इनको सब आइडिया होता है फिर अब एनाय के मिशन देखो आप कि मिशन को मिलाके सीधी सची बाचा में यही है कि टेरर्स अक्टिविटी नहीं होना देनी है बस ठीक पर इसके लिए क्या क्या जरूर है यह mission में बहुत सारे बस खाली इतने एक लाइन से काम नहीं होता है फिर क्या है कि in-depth professional investigation होना चाहिए of scheduled offenses हर चीज का record होना हर चीज का एक बिलकुल तरीका होता है तो जो scheduled offense होते हैं जैसे IPC में लिखे हुए हैं जैसे और सारे आज जो टेकनीक चल रही है forensics की investigation की scientific temperament के साथ हम वैसे investigate करेंगे and setting up such standards as to ensure that all cases interested to it are thoroughly detected कि जो जो नियों केस मिले वो ensure कर दे कि देखो हमसे बहतर तकिकात कोई नहीं कर सकता है जहां भी कई bombing होती है उसके बाद आप देखो पूरे जोन को kordon off कर देते हैं कोई बुरे हाथसे के बाद उस एरिया को पर अब जैसे प्राइम मिनेसर का निवास है आवास है तो प्राइम मिनेसर का आवास भी actually kordoned off है आप जो पहले जिस रोड को हम कहते थे रे स्कोर्स रोड तो अब उसका नाम change हो गया है अब उसका नया नाम कुछ और है दिल्ली में जो रोड है जहाँ पर पीम का निवास है 7RCR तो अब क्या हुआ है कि जो पीम का निवास है वो एक्चुली में वो जो रोड है है वो जनता वह नहीं जा सकती क्यों जा सकती बाई प्राइम इनिसर वह रहते हैं तो वह पूरे तो वह पूरे बिल्कुल रोड के मुहाने पर ही बैरिगिटिंग कर दी जाती है वह पूरा एरिया सीड़ ओफ होता है अगर कोई गाड़ी वहां आती है पहले वहां पर पूलि है तो यह तो मिल रही है किसी आतंगवादी का कोई अगर सैंपल मिल जाए तो DNA का, उसके हाथ का, पैर का, कुछ बंबर है, कुछ भी, तो उसको उठा लिया फिर हर चीज की तेकिकाद, detailed तेकिकाद, ये sure करना कि हम तक अगर case आ रहा है solve हो गई होगा, हम लटकाएंगे नि उसको, हम speedy trial देते हैं, effective and speedy trial हम नहीं समय लगा रहे इतना, हमारे पास आंसर है ये रहा, देखो, ये रहा आंसर फिर, developing into a thoroughly professional, result-oriented organization, जो uphold करती है हमारे देश का सम्मिधान, हमारे देश के law of the land, ठीक है, बिल्कुल सही giving prime importance to the protection of human rights and dignity of, अपना individual, जैसे भी, ठीक है फिर, developing up, ये अपना एक ऐसी professional workforce हो, जो बिल्कुल, मतलब professional जैसे कहते हैं, बिल्कुल, इमानदारी से काम कर रही है, काम के लिए काम कर रही है, ये कोई और तरीके से काम नहीं कर रही है, through regular training and exposure to the best practices, जितनी देश पर, जितनी international में भी, ये वहारे level पे भी, कैसे कैसे आजकल नहीं तरीके इंवेस्टिकेशन हो रहा है, जाके गए सीख किया है, अगर कोई agency हमसे share करना जारी स्पिरिट, जब भी हम कोई ऐसे, अपने duty, ऐसे हम डिस्चार्ज करेंगे, as an officer of NIA, तब हमें जो duty मिली होंगी, हम डिस्चार्ज करने के लिए scientific temper, यह नहीं पुराने तरीके से जा रहे हैं, पहले अपने गाड़ी में जा रहे हैं, लंबी-लंबी पहले, चाय पीएंगे, तब बात करेंगे, कुछ नहीं, पहले काम करना काम करो, सही तरीके से काम करो, फिर इसके बाद, इंडक्टिंग, modern methods, ऐसे वाले, लिटेस टेकनोलोजी, इन एवरी स्पीर अप्टिविटीज अफ दे एजिंसी, पता है क्या, हम जो ट्रेडिशनल, अभी तक टेररिजम देखते हैं, वो क्या देखते हैं, कि कोई असुसाइड बंबर आया, उसने आके, मार्केट में आके अपना west खीच दी, और सब लोग आसपास के मर गए, पता है क्या नया terrorism है, बायो terrorism, पता है नया terrorism क्या है, cyber terrorism, cyber terrorism को आप क्या समझ रहे हो, यह लगता है यहाँ, website है कोई, यह दुबारा सर्वर रिस्टॉल करेंगे, सब आ जाएगा, पता है, cyber terrorism कितना important है, कितना ज़्यादा इस समय जिसे कहते हैं, एक देश के लिए बहुत बड़ा सिरधर्दी है वो, कि cyber terrorism ना होने पाए, reason being, मैंने आपको कई बार पहले ही बोला था, कि देश में अगर ऐसे 10 तरीके से, हमारी website हो, चाहे RBI हो, चाहे nuclear plants की website हो, चाहे Department of Atomic Energy की हो, चाहे कोई हमारे financial यह हो गया, फि वो black market पे, वो black जो, यह जो dark web था, उस पे वो data available था, बिक रहा था, तो यह कितनी बड़ी बात है, कि देश के लोगों का personal identity इस समय पबलिक हो रखी है, यह सारे, अब इस information का कितना misuse हो सकता है, कि मान लो, आपके आधार कार्ट से कोई detail निकाल ले, और नकली आधार में एंटर करे, और उस hotel से को जैसी गतिवीदी करे, जहां आप कभी गए ही नहीं हो, तो यह बहुत बड़ा एक unit है, एक बहुत बड़ी problem है, जो नए तरीके के cyber attacks हो रहे हैं, हमारे, अगर RBI का server, 5 घंटे के लिए, 6 घंटे के लिए अगर डाउन हो जाए, आप इमेजन कर यूनिट को strong करती रहें, उसको और enhance करती रहें, और कोई अगर ऐसा कुछ, अगर कोई अगर आतंगवादी, अगर semi-automatic लेके आ रहा है, तो यह fully automatic लेके आए, यही तो होना चाहिए तरीका, कि proper हम लोग एक कदम आगे रहें, एक कदम के 5 कदम आगे रहें, ठीक है, अब professional and coordinate relation हमको maintain कर रहें, with the governments of state भी, union territories की governments के साथ भी, और बाकी ऐसी law enforcement agencies in compliance with the legal provisions of the laws, ठीक है, NIE Act में जो जो, क्योंकि कई सारे legal provisions ऐसे हैं, अब NIE Officers है, वो कहें एक बार, तो मुंबाई में जाके उन्होंने का कि यह मुंबाई पुलिस रप पीछे रहें, अभी एक मिनिट के लि नहीं रह पाएंगे, पुलिस को अगर कभी इनसे कोई साजा करने हो की जब्मेदारी, कोई information तो हो सकता है, ना करें, या करें, तो बहुत अच्छा काम करती है, आप खुब अच्छा काम करो, खुब ट्वीट्स करो, खुब अपना चालान वालन काटो, आप तो काटते हो अच्छे से, तो आप एक काम और करो, कि हमें ये वाला department अभी जरह हमें deal करना तो हम सारी information आपको दे देंगे, पहले हम investigation को छूने दो, आप मत छूना, ठीक है, चलो, assisting all states, सारे states की और उनकी अपनी investigation agencies को, investigation of terrorist attacks, ठीक है, ये भी होना चाहिए, फिर जैसे STF, मुंबई की पह माववाद का एरिया है, नकसलवाद का एरिया है, उन एरियाज में जाके, पुलिस की, investigation agencies की help करना के हम है, हम साथ देंगे आपका, फिर, building a database, सारे terrorist related जतनी information है, कोई ये फलाना बिन, ये, कोई उसामा बिन, ये, कोई कुछ भी, उन सब के उपर सारी information, कि इनका last known location क्या है, इनके, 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 जितने, जितने, इनके, कौन-कौन confident है, कौन-कौन इनके आसपास के जो acquaintance है, कहां समान लेने जाते हैं, सब जी खरीदने जाते हैं, आपको याद है, जो, जब CIA ने, पूरा जब उसामा को पकड़ा था, ये, एबिटाबाद में, तो, उसामा को जाला है, मारा है, उस घर का, इन्होंने, सीवेज, नालियां, जो सीवेज की नाली होती है, वो, जहां से सारी गंदगी भाहर जाती है, उस नाले को लोग एनलाइज करते रहें, कि इसमें DNA हम कैसे शौर करें, प्रूफ करें, कि अंदर उसामा है, कैसे इन्होंने, टूथ एक्चुली में है वागे नहीं, बहुत ही जादा शौर होना पड़ेगा, 99% से जादा हमें शौर होना पड़ेगा, more likely than not, कोई no, मतलब कोई reason नहीं रहना चाहिए, कि आपको doubt हो सके, तो आप शौर करो कि वो information वहाँ जो मिल रहे है, वो सही है, फिर ऐसी information को पूरा database का बन कि वहाँ पर क्या कोई नहीं चीज आ रही है, जैसे adequacy of existing laws in India जो है, वो adequate है कि नहीं, वो perfect है कि नहीं, या वो अभी तक जो है, sufficient है कि नहीं, and proposing changes as and when necessary, ठीक है, जैसे France का भी आया था, no money for terror, money, पैसा solve कर देगा, अगर आप पैसा काट दो, तो फिर agencies, यह जो terrorist agencies हैं, यह फिर कैसे support करेंगी अपने इनको, यह जो sleeper cells को, या अपने जो भी कोई suicide bomber को, या को भी जो लोग जाते हैं, तो आप पैसा काट दो इनका, पैसे की जड़ काट दो इनकी, फिर आपका काम खतम, ठीक है, इनका काम खतम, फिर winning the confidence of the citizens of India through selfless and fearless endeavors, अच्छी बात है, यह तो करनी भी चाहिए, ठीक है, हम आगे चले, हमने का NIE का jurisdiction, NIE कहां कहां जा सकती है, तो NIE हर वो जगे जा सकती है, जहां पे बाकी एजनसी जा सकती है, लोग, खतम बात, मतलब क्या है, concurrent jurisdiction है इनके पास, जहां पे बाकी एजनसी जा सकती है, वहाँ यह तो जाएंगी ही जाएंगी, इन अगर कोई एंड ओफेंस अंडर वेरियस एक्ट जो जो इनक्टेड है तो इंपलेमेंट हमारी कौन कौन सी इंटरेशनल ट्रीटीज अग्रीमेंट्स को रोकने के लिए हमने जो जो एजनसी बनाई है उस एजनसी के साथ नाइए भी तालमेल बढ़ा सकती है अब यहाँ पर NIA was empowered to probe terror attacks ठीक बात है जैसे क्या-क्या bomb blast, hijacking of aircraft, ships इसके अलावा attacks on nuclear installations हमारी इतने power plants है and use of weapons of mass destruction यह weapons of mass destruction कभी आपने सुना है कहीं Iraq, WMD, weapons of mass destruction तो क्या होता है एक Egyptian, एक Saudi का आदमी दो प्लेन लेके, तीन-चार प्लेन लेके, जब World Trade Center पे जाके घुश जाते हैं, तो US एक जंग छेड़ता है इराक से, अफगान से, बदब यह बहुत ही जादा सोचने वाली बात है कि वो जो terrorist था, थे, जो भी जतने भी ल वो यह तो Saudi थे, Egyptian थे, Jordanian थे, Lebanon के लोग थे शायद, पता नहीं काका के थे, Emirates के थे वो लोग, और US ने जंग छेड़ी कहां? इराक में, अफगान में, तो यह सब, तो इराक में बोला गया था कि इराक में हमें शक है कि Weapons of Mass Destruction मिल रहे हैं हमको, और हमें शक है, मतलब शाय क्या पता, WMD वहां पे हैं, यह WMD होते हैं, जैसे nuclear bombs, या और कोई atomic bomb, कुछ भी, तो यह सारी तेकिकात करने के लिए हमारी NIA equipped थी, फिर 2019 में, एक NIA में amendment होता है, और इसका jurisdiction को और बढ़ाया जाता है, तब NIA का jurisdiction, अब empower करता है NIA को to probe the offenses relating to human trafficking, यह भी देखते हैं, इसके बाद counterfeit currency, या banknotes जो होते हैं हमारे manufacture and sale of prohibited arms, यानि कि cyber terrorism भी, explosive substance भी और जो arms and ammunitions होती है, जो prohibited है, जैसे prohibition क्या-क्या है, कि आप कैसा वाला हथियार नहीं लेके जा सकते हो, आप इससे बड़ा कोई भी हथियार रख नहीं सकते हो, इससे बड़ा, बस, साब बात है, change से normal person to carry without license, और guns वगेरा के लिए तो license हमारे देश में बहुत टफ है, मैंने आपको पिछले lecture में एक बार कभी बताया भी था, कि हमारे गन का license लेना कितना मुश्किल है, यूस में कितना आसान है, जाके दुकान में जाके सबजी की तरह ले आए, वाँ बंदूक, तो हमारे य license लेना गन का बहुत बड़ी बात है, कोई देना ही नहीं चाहता license, नहीं देगा कोई, पता नहीं क्या अबाद में हो जाए, तो कई सारी जो मेरिफेक्चर होते हैं, जो देशी कट्टे होते हैं, जो देशी और सारी हतियार होते हैं, तो इनको रोकना है, इनको बनने से रो अब NIA का जो 2019 में जो amendment हुआ है इस amendment की वज़े से यह बोला गया कि अब जो NIA Act के जो provisions हैं यह सारे apply होंगे हर उस person पे जो commit करता है एक scheduled offense वो offense जो beyond India हुआ है लेकिन Indian citizens के against के साथ हुआ है या Indian interest के against हुआ है interest of India ठीक है इंडिया का जहां जहां पे कुछ ना कुछ हमारा interest जोड़ा हुआ है हमारा कोई ना कोई हमारा angle है अगर किसी person ने ऐसे कोई offense किये हैं पर वो offense इंडिया में नहीं किये हैं या तो Indian citizens के against किये हैं उसने या इंडिया के interest के against उसने कहीं किये बाहर तो NIA जाके उसको probe कर सकती है उसको जाके investigate कर सकती है अब ये बोला गया कि जो officers है NIA के shall have the similar powers, duties, privilege, liabilities ये सारे कि सारी वो सब है उनके पास जो एक police officer के पास होती है जब वो investigate कर रहा होता है एक police officer in connection with the investigation of offenses जो एक police officer के पास जितनी ज्यादा duties, liabilities, privilege, जितनी powers होती है वो होंगी उनकी not only in India but also outside India आई बास समझ में इंडिया में तो है ही है इंडिया के बाहर भी है उ वो सारी power वो सारी जिसे कहते हैं सारी liability भी होती है पताए आपको जब foreign जाते हैं अमारी देश के सरकार के लोग तो उनको मिलता है एक official passport ये normal passport तो हमारा कैसा होता है blue जो official passport होता है वो दूसरे रंका होता किसी को पताए क्या पताऊ तो बताना एक तो diplomatic passport होता है वो तो हमें स सबको, वो तो red वाला होता है, ठीक है, वो तो immunity देता है हर चीज से, एक होता है official passport, अगर यह किसी को बताओ तो बताना कि यह कौन से रंका होता है, ठीक है ओके, it empowered the central government, कि central government को इस NIA Amendment Act 2019 ने बोला कि central government चाहे तो कोई अगर scheduled offense के respect में जो हुआ है, committed outside India, यह NIA को direction दे सकती है, central government कि आप एक case register करो, और investigation को take up करो, अगर ऐसा offense has taken place in India, अच्छा, ठीक बात है it provided that the central government और हमारी state सरकारें may designate क्या designate कर सकती है, कोई भी जो हमारे सत्र नायला होते हैं, हर स्टेट्स में sessions code जो होते हैं, दिवानी वाले कचेरी वाले, तो sessions code को बोल सकते हैं, कि हाँ, अब यह special code है, for NIA, for the speedy trial, for conducting the trial of offenses under the NIA act, कई सारे courts होते हैं, CBI की court होती है, कोई NIA court होती है, NCB की court होती है, तो यह सारे courts क्या होती है, यह special code है, अब sessions code को यह act बोल सकता है, कि center और states के पास यह power है, यह हम इनको empower कर रहे हैं, कि आप किसी session code को special code में तब्दील कर दो, ताकि एक speedy trial हो सके, जो NIA act के तहर्त जो offense होए है, अच्छा, ठीक है, अब इस act, इस amendment act ने insert किया, certain new offenses in the scheduled of NIA act, बस, अच्छा, ठीक है, अब हम बात करेंगे, कि जो law कैसे widened हुआ, जो अपने नए-नए ऐसे, जो schedule में नए act डाले हैं, वो कैसे आए हैं, तो NIA can investigate and prosecute offenses under the act specified in the schedule of the, of this, क्या-क्या है, जैसे-जैसे, तो originally तो उसमें क्या-क्या थे, Atomic Energy Act 1962, ठीक है, The Unlawful Activities Prevention Act, UAPA 67, फिर Anti-Hijacking Act 1982, यह तो थे ही थे, अब, जो नए amendment हुआ, इसके बाद से NIA के पास power आई है, ऐसे-ऐसे cases को पढ़ने के लिए, जो human tracking से जुड़े हैं, मानफतसकरी, या counterfeit currency या manganos, अच्छा, ठीक है, manufacture and sale of prohibited arms, ठीक है, cyber terrorism, ओके, offense under the Explosive Substance Act 1908, यह act कब का है, 1908 में Explosive Substance Act आने का कोई purpose रहा होगा, क्या, 1908 बहुत important year है, 1905 में कुछ होके चुका था, Bengal का partition हुआ था, फिर 1908 में, अगर British सरकार Explosive Substance लेके आई थी, क्या कुछ हो रखा था क्या, हमने कहीं क्या कोई काकोरी कर दिया था, हमने क्या amendment हुआ था, तो इसमें कुछ है नहीं, इसमें वही सारी बाते हैं जो हमने पीछे बढ़ रखी है, कि ये, NIA के पास empowerment बढ़ रहा है, empowers NIA to probe terror attacks targeting Indians, Indian interest on foreign soil, ठीक है, अब NIA can probe cyber crimes and cases of human trafficking, ओके, ठीक है, फिर, center and states to designate sessions court as special courts, ठीक है, ये भी पढ़ लिया हमने, ओके, अच्छा, ठीक है, अब, जो UAPA है, तो उसके regarding में, NIA के पास क्या आ जा रहा है, UAPA Bill, empowers NIA DG, जो हमार डेक्टर जनरल है, to approve seizure or attachment of property in case, ठीक है, जब-जब कोई अगर unlawful activities में, यानि UAPA Act के साथ, पकड़ा जा रहा है, और हम देखते हैं कि इसके पास इतनी प्रापर्टी है, इसकी प्रापर्टी को attach करो, इसकी प्रापर्टी को seize करो, ठीक है, फिर जो NIA के inspector होंगे, जो investigator होंगे, जो भी होंगे, वो, they can investigate the offense under the chapter 4 and 6 of this act, ठीक है, NIA Act में कई सारे chapters हैं, 2 to 3, जो National Human Rights Commission है, तो 2 से लेके 3 हो जाएंगे उसमें, जिन में से एक महिला होनी चाहिए, और retired Supreme Court judge है, they also could be considered as chairperson, ठीक, बस ये बात है, तो अब जब Human Rights Protection के लिए बात होगी, Human Trafficking के बात होगी, तो investigation तो ये करेंगे, फिर NHRC को अपनी रिबोर्ट की दे देंगे, लो साब, ये रही हमाई तैकिकात होने के बाद, सारा हमारे पास सामान आ गया है, हमारी information आ चुकी है, so, with this हम इस chapter को यहां खतम करते हैं, और मिलते हैं आप से अग्डी क्लास में, till then you keep studying, stay safe, good luck.